हेलो फेंट्स मैं हूँ प्रश्रोच शर्मा और आप देख रहे हैं टिंटन फेल्म एडवेंचिस का शो हेल्थ कल्चर लाइफ आज हम हार्ट से रिलेटेट कुछ इस्यूस को डिस्कस करेंगे उसके लिए हमारे साथ हैं सूपर स्पेशलिस्ट कार्डिक सर्जन डॉक्टर संजीव सिडाना Fractional Flow Reserve किसे कहते हैं कभी-कभी हम जब एंजिग्राफी करते हैं तो पेशेंट्स की आर्ट्री में बोडर लाइन ब्लॉकेज आता है तो जब भी बोडर लाइन ब्लॉकेज होता है जैसे 6-70% ब्लॉकेज हो गया तो हमेशा यह इस पेशेंट को आगे दौईयों की जूरता ह यह आगे अंजिप्लास्टी करनी पड़ेगी तो ऐसे पेशेंट्स में डिसीजन लेने के लिए हम लोग एक टेस्स करते हैं जिसका नाम Fractional Flow Reserve है बहुती सिंपल टेस्ट है इसमें हम क्या करते हैं प्रेशर वायर होती है डॉपलर वायर जिसको हम आर्टरी के अंदर अगर 0.8 से जादा आता है तो ऐसे पेशन को कुछ भी करने की जूरत नहीं है और ऐसे पेशन का दवाईयों से हम इलाज कर सकते हैं लॉपलर यह क्या सिमिलारिटीज या डिफरेंसे होते हैं बैसिकली कार्डियक जो हर्ट अट है हर्ट अट होता है तो उसकी वज़े से का एक पेशन को काफी फास्ट ट्रीटमेंट चाहिए होता है क्योंकि हाँ एक पेशन में अट प्रसेंट बंद हो जाती है उसमें ब्लड आगे नहीं जाता है तो हाट की मास-पिश्या डेमेज नहीं लगती है और हाट का इलेक्टिकल सिस्टम भी देमेज लगता है तो एसे इस बंद अर्टरी का इलाज हो सके इस बंद आर्टरी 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 का इलाज हो सके तक तो एक तो एक तो करने की दवाई जिसको थेरापी ते उससे करते थे बट अभी इस समय बिल्कुल एस्टाइबिलिज्ट है कि हार्ट अटेक के पेशेंट में जो सुपीरियर थेरापी वो प्रैमरी अंजोप्लास्टी है जो हार्ट की हार्टरी बंद है उसका हम अंजोग्राफी करके उसमें क्लॉट होते हैं उनको हम सक करके निकालते हैं और उसके बाद बालून से उपन करके उसमें स्टेंट लगा दे ते जिसको प्रैमरी अंजोप्लास्टी कहते है यही ट्रीटमेंट है कुछ पेशेंट में हार्ट अटेक की वएज से जब एलेक्टिकल सिस्टम डेमेज होता ह है तो हार्ट की बीट अचानक बहुत तेज हो जाती है और हार्ट की बीच अचानक बहुत तेज होने से उसमें पेशेंट को ब्लड नहीं पोच्छता है और पेशेंट सड़नी गिर जाता है कोलाप्स हो जाता है ऐसे पेशेंट के पास मुश्किल से दो या तीन मिनिट का ह तो तुपक्र पीसिंक नेचर पेसे एंडर पेसे प्टेर्शन को नेच्चन नेच्छ नहीं मिले, तो पेशिक्टींट्स की डेथ हो जाती है। बसक्किली जो झो झो जन फ़े केमें हम ना अश्चरी करते हैं और जो इसको हम पतला केटर है जिसको हम केम हर्ट की ओर्ट की आन्टरी क PC रेजा जाते हैं, जसको सभुते ऑप्पली ही उसमें मार्ट की सब्रह थे हम शब्लोकज है ऑंद मेरे stimulants व मेरे ठीकते हैं, तो इसको CT angiography कहते हैं. Although एक मित है, public में बहुत की CT angiography बहुत ही safe है और complication free है और वैसे normal angiography में काफी risk है और नहीं करानी चाहिए. लेकिन basically angiography में एक ही चीज एक्स्टा होती है, वो है एक arterial puncture. उसके अलावा CT angiography का angiography के ओफर कोई advantage नहीं है. क्योंकि दो जो main side effect होते हैं angiography के, वो है exposure to contrast और exposure to radiation. और बलकि CT angiography में radiation और contrast ज़्यादा होता है. conventional angiography हम normally 20-30 ml contrast के साथ कर लेते हैं और जो radiation exposure है वो भी काफी कम होता है. CT angiography में radiation exposure भी ज़्यादा है और contrast कम सकम 70-80 ml चाहिए होता है. तो इस वज़े से बहुत ज़्यादा advantage नहीं है और information कई बार उतनी हम लोगों को CT angiography में नहीं मिल पाती है जो normal angiography में मिलती है. और second चीज है कि CT angiography normally हम उन पेशेंट को ही advise करते हैं जिसमें हम लोगों को लगता है कि बिमारी होने के संभावना बहुत कम है. तो इस ऐसे पेशेंट में जस्ट एक डॉक्यमेंटेशन के लिए कि हाँ कॉर्णरी आर्टरी नॉर्मल है तो CT angiography करा सकते हैं लेकिन कोई भी ऐसा पेशेंट जिसमें डिजीज निकलने की probability काफी जादा है और या फिर पेशेंट को sudden onset symptom है, recent symptom है एसे पेशेंट को में CT angiography का कोई अडवांटेज नहीं एसे पेशेंट को नॉर्मल अंजिजग्राफी ही करानी चाहिए उसमें ज्यादा इंफोर्मेशन भी मिलती है और अगर option होता है, possibility होती है तो साथ के साथ हम treatment भी कर सकते हैं और time waste कम होता है ये डिफ्रेंशियट कैसे होता है कि एंजिगाफी होगी या बाइपास होगी basically हम लोग जब एंजिग्राफी करते हैं तो ये भोट सारे फेक्टर्स हम कंसिडर करके डिसाइड करते हैं कि पेशेट को अंग्योपलास्टी की जूरत है या बाइपास की जूरत है इसे पिशेंट्स को जाहतर बाइपस अरजीगी सला देते थे या लेफ्ट नें जो मेन आर्ट्री उसमें ब्लोकेज निकलता तो ऐसे पिशेंट को बाइपस अरजीगी सला देते लेकिन अब फिशले आठ-टस सालों में टेकनॉलोजी काफी एडवांस हो गया है अगर तीनों आर्टरी में भी ब्लॉकेज है, लेफ्ट में आर्टरी में भी ब्लॉकेज है, वो ब्लॉकेज ज्यादा लंबे नहीं है, जिनमें एजली एंजो प्लास्टी हो सकते हैं, तो एसे पेशन को फर्स्ट ओप्शन हमेशा एंजो प्लास्टी का ही हम देते हैं, फर्स ऐसे patient basically doctor बहुत सरे factors के हिसाः औरी साफसे decyda करते हैं जिनमें length of disease syntax scoring करने हम लोग हम फिखेल करते हैं multiple factor of bifurcation lesion calcium score calculate करते है length of lesion calculate करेज है, इन सारी चीज़ों के basis पे हम他說 TV but आज कल तीनो अर्टी में जो ब्लॉकेज तेसे पेशन की भी अम लग अच्छा फॉलॉप एता है। और अगर बहुत जादा लॉंग लिजन्स हैं, लिजन लेंथ मोर धन 40-15 मिलेमेटर हैं तो ऐसे पेशन्स को बाइपस से जादा मिलता है। और अगर्फिय और बाइपस सर्ज़री की क्या लाइफ होती है या क्या रेकरेंस होती है। देखिए, एक चीज मैं इसमें सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि हार्ट की बिमारी का हार्ट की बिमारी चुकि डीजनरेटिव डिजीज है, बोडी में एज के साथ प्रोडिउस होती है तो इसका कोई वन टाइम ट्रीटमेंट नहीं है। करिए तो अज भुषय कोई देनी अगारि थैओे में और कोई प्रवoin नहीं होगी यैज आज भीपस करिढ तो दूब्हा कोई प्रॉल्म नीं होगी। जब भी हम किसी पेशेंट में स्टेंट लगाते हैं तो दुबारा ब्लोकेज होने की डेफिनिटली उसमें संभावना रहती है जो की 10-15% होती है और वो भी कई जाभा ब्लोकेज होने जाधा रहती है अगर वेसल की डायमेटर है वह बहुत कम है खासकर के इस पेशली जो को ओनेश पर जूबारा ब्लोकेज होनी की समभावना जादा होती है और जिन पेशिटमे में मल्टीपल स्टैंट युज करते है तो पिसिन्स को डायबिटी है किड करते हैं तो उन में कुल मिला करके जो ब्लॉकेज की संभावना है वो 10 से 10 परसेंट के आसपास होती है और यह भी जो ब्लॉकेज होना होता है वो नॉमली इनिशल वन टू येर्स में हो जाता है अगर एक बर वन टू टू येर में ब्लॉकेज नहीं होता है तो आगे दुबा और जो एक में जो आर्टरी में ग्राफ लगाते है वो हम आर्टीरियल ग्राफ लगाते है उसका फेलर रेट कम होता है इस वाई से नॉमली पेशेंट लंबे समय तक एस्म्टमेटिक रहते हैं लेकिन असे पेशेंट का जब भी हम आट से 10 साल बात दुबारा अंग्राफी लें रिपीट बाइपास सखजगी कब हो सकती है रिपीट बाइपास सब्सक्राइब कर सकते हैं लेकिन जैसा मैं पहले भी बताया था कि हम लोग फस्त चौइस में अगर ऑन्जो प्लास्टी फीजिबल होती है तो पेशिन को अंजो प्लास्ती की सला देते क्योंकि रिपी तो इस वज़े से रिपीट अगर ऐस फार आज पॉसिबल हो तो बाइपस के बाद भी अगर पेशिंट को दुबारा प्रॉब्लम होती है तो हम एंजो प्लास्टी की सला देते हैं और नॉमली फर्स टाइम अगर प्रेजेंट करता है पेशिंट और अंजो प्लास्टी फीज क्या है क्या है है हुआ हाट की फील्ड में कई नई टेक्नोलोजिज आई है जैसे कि जैसे अभी हाट अटेक के बारे में हम डिस्कस कर रहे रखे तो बिसक्लिए कुछ समय कुछ सालों पहले अगर 15-20 सालों पहले की बात करें तो एकी ट्रीट्मेंट ओप्शन होग उता थ तो उसमें स्टेंट लगा देते हैं, यह काफी बेनिफिशल है, इससे पेशिंट का हार्ट डेमेज होने से काफी हद तक बच जाता है और उसमें हार्ट पिलिर में जाने के संभावना काफी कम होती है सेकंड चीज जो है कुछ डिगनोस्टिक मोडालिटी जिनमें एक आइवस है जिसमें एक छोटी बहुत चोटी अल्टरसाउंड मशीन होती है जिसमें हम हार्ट के अर्टरी के अंदर इसको डाल करके देख सकते हैं तो किस तरह के ब्लॉकेज पिलिए इसकी लेंथ कितनी है उसमें कैशियम कितना है यह डिगन्नोसिज मना सकते हैं थर्ड चीज वो फेयफफर है एफ एफ ए वार्डर लाईन लिजन में यूज कर सकते हैं सकते हैं तो ज numbers हमें लिए ऐसे टोंफान जो हैं कि जोने करनी जएता है इस हमेशां ऑगर उपॉप्लास्टी करनी चाहिए और नहीं कर फेंड में लिए क्यूंकि हमें अगर उमार्चियों neu आज कल हम लोगो काफी मोडेल्टी अवलेबल हैं जिसको जो कन्वेंशल केल्शियम रिमुवर टेक्निक है वो रोटाबलेशन है रोटाबलेशन एक छोटा बर होता है जिसको हम अर्टरी के अंदर बहुत तेजी से गुमाते हैं जिसकी वज़े से वो केल्शियम को कट करके कुछ समय से एक नहीं टेक्निक है जिसको आईवेल बोलते हैं इंट्रवेस्कल लिथो ट्रेप्सी इसमें हम बैलून एक ले जाते हैं उस बैलून को आर्टरी के अंदर पाक करते हैं और उसमें शौक वेवस निकलते हैं उस शौक वेवसे हम केल्शियम को कट कर देते हैं और फिर उसके बाद सबसेक्वेंटली अंजोपलास्टी काफी एजी हो जाती है कुछ पिछले कुछ समय से जैसे कि हार्ट के वाल की डिजी होती तो ऐसे पेशिंट का ट्रीटमेंट हमें सर्जी से ही करना पड़ता था बट आजकल लेटेस्ट टेक्निक से हम लोग बिना सर्जी के वाल को भी रिप्लेस कर सकते हैं जिसको टावर बोलते है ट्रास्कुटेनियस वाल रिप्लेस्मेंट तो यह भी एक बहुत ऐसे पेशेंट के लिए जिनमें सर्जी पॉसिबल नहीं है बहुत हाई रिस्क सर्जी है तो ऐसे पेश्ट का बिना सर्जी के भी वाल को चेंज कर सकते हैं डॉकसाब इंडिया और इंटरनेशनल लेवल पे हार्ट के ट्रीटमेंट में क्या डिफ्रेंसे है आजकल चुकि टेक्नोलजी के ट्रांसफर है वो काफी फास्त होता है तो इसलिए आज के समय में ऐसा नहीं कहूंगा कि हम वर्ड के किसी भी कंट्री से पीछे हैं जो भी वर्ड के किसी भी कंट्री में अविलेवल है वो हम भी यहां पर कर सकते हैं अगर अगर आप इवीडियो फेस्बुक पर देख गए हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए अगर यूट्यूब पर देख गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन तबाना ना भूलिएगा इससे आने वाले हर वीडियो की जानकरी आपको सबसे पहले मिलेगी आप अगला वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं हमें कमेंट बॉक्स में लिखके बताईए थैंक यू